नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे NEUTRAL Flame के बारे में, जो गैस वेल्डिंग फ्लेम का एक टाइप होता है। क्योंकि गैस वेल्डिंग में मटेरियल को मेल्ट करने के लिए जिस हीट की ज़रूरत पड़ती है वो हमें फ्लेम से मिलती है। और गैस वेल्डिंग में तीन टाइप की फ्लेम यूज की जाती हैं, NEUTRAL Flame, OXIDISING FLAME और CARBURISING FLAME. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे NEUTRAL Flame के बारे में। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि इसको NEUTRAL Flame क्यों कहा जाता है। क्योंकि इस फ्लेम के द्वारा अगर हम बात करें, जो मटेरियल हम वेल्ड करते हैं ना तो वो ऑक्सीडाइज होता है और ना ही कार्बोराइज होता है। तो कह सकते हैं कि मटेरियल पर इस फ्लेम के द्वारा कोई भी केमिकल इफेक्ट नहीं आता। जो मटेरियल हम वेल्ड करते हैं उसकी केमिस्ट्री को ये अफेक्ट नहीं करता, तो जिसके कारण इसको हम NEUTRAL Flame कहते हैं। इस टाइप की फ्लेम में जो ऑक्सीजन और एसिटिलीन गैस की जो रेशो रहती है वो वन रेशो वन रहती है। जितनी ऑक्सीजन आएगी और उसके रिस्पेक्ट में उतनी ही एसिटिलीन हमारी फ्लेम के अंदर आएगी, इसलिए इसको हम BALANCED FLAME के नाम से भी जानते हैं। क्योंकि अगर आप ये देखें, ये गैस वेल्डिंग टॉर्च है जिसमें हम जो ब्लू कलर का ये रेगुलेटर है यहाँ से ऑक्सीजन को कंट्रोल करते हैं। जो रेड कलर का रेगुलेटर है इससे हम एसिटिलीन गैस के फ्लो को कंट्रोल करते हैं। तो यहाँ से ये जो वेल्डिंग टिप है, जो नोजल है यहाँ पर, यहाँ से हमारी फ्लेम बाहर निकलती है। उसके बाद जो फ्लेम हमें मिलती है, अगर आप इस डायग्राम को देखते हैं, इसकी कंस्ट्रक्शन की बात करें किस प्रकार की ये फ्लेम होती है, इसमें बेसिकली दो जोन बनते हैं। एक इसमें इनर जोन होता है और दूसरा इसमें आउटर इन्वेलप होता है, जिसे हम आउटर ब्लू फ्लेम भी कह देते हैं। और जो इनर जोन होता है ये बिल्कुल ही क्लियर, वेल डिफाइंड और ल्यूमिनियस होता है और इसका टेम्परेचर तक, तकरीबन इकतीस सौ डिग्री सेल्सियस रहता है। और जो इसका आउटर जो इन्वेलप होता है उसका टेम्परेचर हमारा बारह सौ साठ डिग्री से बारह सौ अस्सी डिग्री के बीच में तकरीबन रहता है। और जो इनर कोन होता है इसका जो टेम्परेचर होता है वो बेसिकली हम मटेरियल को मेल्ट करने के लिए यूज करते हैं, जबकि जो आउटर इन्वेलप होता है इसका काम होता है मटेरियल को प्री हीट करना, उसको प्री हीट करना और साथ में ऑक्सीडेस, ऑक्सीडेशन से बचाने के लिए सील्डिंग प्रोवाइड करना, ये इसका काम रहता है। अगर हम बात करें जो इसमें एसिटिलीन गैस हम यूज़ करते हैं वो फ्यूल गैस होती है और इसमें दो तरह से कंबशन होता है, क्योंकि जो NEUTRAL Flame होता है इसमें जो एडिशनल ऑक्सीजन हमें चाहिए वो एयर से मिलती है, तभी जाकर हमारा कंप्लीट कंबशन होता है। क्योंकि एसिटिलीन का कंप्लीट कंबशन होगा तभी जाके हमें हीट मिलेगी, क्योंकि इसमें दो स्टेज में कंबशन होता है। पहले स्टेज में क्या होता है कि जो एसिटिलीन होती है वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करती है, ये ऑक्सीजन हमें सिलेंडर से मिलती है। एसिटिलीन गैस का जो सिलेंडर है वो मैरून या रेड कलर का होता है, ऑक्सीजन गैस का सिलेंडर ब्लैक कलर का होता है। तो इन दोनों में जब रिएक्ट होगा तो हमें कार्बन मोनोक्साइड और हाइड्रोजन मिलेगी और साथ में कुछ हीट मिलेगी।
और ये जो हीट हमें मिली है, ये हमारी अगर हम बात करें इसको हमें इंक्रीज़ करना होता है। तो उसके बाद क्या होगा कि जब सेकंड स्टेज आएगी, सेकंड स्टेज में जो कार्बन मोनोक्साइड और जो हाइड्रोजन हमें पहली स्टेज में मिली है वो एटमॉस्फेयर से मिलने वाली ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेंगी और सेकंड स्टेज में अगर हम देखें हमें ज़्यादा हीट मिलेगी, तकरीबन 812 किलो जूल पर मोल के हिसाब से। और ये जो हायर हीट हमें मिली है ये बेसिकली कंसनट्रेटेड नहीं होती, ये हमारा जो एरिया होता है वेल्ड एरिया, उसको ये लार्जर एरिया पे ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है और जिसका हम यूज़ करते हैं मेटल को प्री हीट करने में या फिर सील्डिंग प्रोवाइड की जाती है ऑक्सीडेशन से बचने के लिए। तो इस प्रकार से इसकी कंस्ट्रक्शन रहती है। और उसके बाद अगर हम बात करें जब इस फ्लेम का यूज़ करते हैं तो हिसिंग साउंड आती है और इससे बहुत ही कम स्मोक है जो बाहर निकलता है। और इसके अलावा अगर हम बात करें, जैसा हमने बात की कि ये एक ऐसी फ्लेम होती है जो वेल्ड मेटल की केमिस्ट्री को अफेक्ट नहीं डालती और इससे हमें जो वेल्ड मिलता है वो दिखने में काफ़ी क्लीन होता है। और इस फ्लेम के द्वारा हम mild steel, stainless steel, aluminium, low carbon structure steel इत्यादि मटेरियल को बड़ी आसानी से वेल्ड कर सकते हैं। और जैसा हमने देखा कि इनर जोन और आउटर इन्वेल्प में अगर आप देखें टेम्परेचर का वेरिएशन है, तो इस वेरिएशन के कारण ऐसा है कि हम जो टेम्परेचर होता है उसको आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। और जैसा कि बात करें कि जो फ्लेम की एडजस्टमेंट है, इसका मेनली हम यूज़ करते हैं वेल्डिंग ऑपरेशन में या फिर कटिंग ऑपरेशन के दौरान प्री हीट करने के लिए मटेरियल को इसको वेल्ड किया जाता है। और जो NEUTRal Flame जैसा हमने बात की हमें तभी मिलती है जब हम जो गैस टॉर्च होती है हमारे पास उसमें से एक वॉल्यूम ऑक्सीजन का और एक वॉल्यूम एसिटिलीन का बाहर निकालें तभी ये मिलती है। अब बात करते हैं कि जो NEUTRal Flame है इसको कैसे हम अचीव कर सकते हैं, कैसे हमें मिलेगी। सबसे पहले हम क्या करेंगे, स्टार्टिंग में जो एसिटिलीन प्रेशर रेगुलेटर है इसकी मदद से एक्सेस ज़्यादा अमाउंट में एसिटिलीन बाहर आएगी और उसमें क्या होगा कि जो एसिटिलीन का जो यहाँ पर फीदर होगा वो थोड़ा सा इनर कोन में होगा और उसके साथ क्या है कि साथ में हम क्या करेंगे नेक्स्ट स्टेप में एसिटिलीन की अमाउंट को कम कर देंगे और ऑक्सीजन की अमाउंट को इंक्रीज़ कर देंगे, जिसके परिणाम स्वरूप क्या होगा कि जो यहाँ पर एसिटिलीन फीदर बनेगा वो डिसअपियर हो जाएगा और जैसे ही एसिटिलीन का फीदर यहाँ से डिसअपियर होगा तो NEUTRal Flame हमारी शुरू हो जाएगी। क्योंकि NEUTRal Flame में सिर्फ दो ही जोन हमने बताए हैं, एक इनर कोन होता है, दूसरा इसमें आउटर इन्वेल्प होता है। क्योंकि ये एक ऐसी फ्लेम है जिसको हम OXY ACETYLENE WELDING में सबसे ज़्यादा इसका प्रयोग किया जाता है। और इसमें जो वेल्ड करते हैं, जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर बात करें, जब हम स्टील को वेल्ड करते हैं तो स्टील को वेल्ड करते समय अगर आप देखें इस फ्लेम से क्या होगा कि जो मोल्टन मेटल हमें मिलेगा, जो वेल्ड पूल मिलेगा वो काफ़ी क्लियर होगा और जो मेटल फ्लो करेगा वो बिना बॉइलिंग के और बिना स्पार्किंग के आसानी से वो फ्लो करेगा। तो इस प्रकार से NEUTRAL FLAME की कंस्ट्रक्शन होती है, इसके कार्य होते हैं और किस किस मटेरियल पे इसको किया जाता है वो हमने आपके साथ डिस्कस किया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ। तो जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।